कारमित्रों वंदेमात्रम जैगुर्देर मैं पुनाराम पनागर बोडला से एक समाजिक निवेदन ले करके आपके बीच में कुपस्तित हूँ समाने साथियों यह भी से काफी व्यापक है मेरे लिए लेकिन मैं आपकी योग्यता और इंटिलिजन्सी और समझ को भली भाती जानता हूँ और उसे मैं प्रणाम भी करता हूँ इसी आसा और उमीद के साथ यह निवेदन आपके बीच रखने का मैं प्रयास कर रहा हूँ दसवी पार भी इसनाता किशनात को तरवेस पर नवक्रियां लगती थी और ऐसे कंडिशन में समाज के 80% लोगों को नवक्री मिली दीरे से सासन की नीती बदलती गई चन संख्या बढ़ते गई विरोजगारी की संख्या बढ़ते गई उस चीज को ध्यान में रखते हुए फिर डिप्लोमर डिगरी और आंसिक रूप से कंपेटेशन लागो किया गया और अभी की स्थिति में आप जानते हैं कि एक छोटे से पोस्ट के लिए जहां लाखों की संख्या में आवितान जाते हैं वहाँ सरकार को अब कंपेटेशन के अधार पे ही नोकरी देने का अधार पे अपने आपकी बच्चे कैसी स्टेंड हो इस बात को ध्यान में रखते हुए आप अपने बच्चों को प्राइविट विद्याले जैसे संस्थाओं में भेज रहे हैं और जहां पर आपका सालाना खर्च एक साल से एक साल में दस हजार से तीस हजार रुपय तक और दस वर्ष में अभी तक के आपका एक लाग से तीन लाग रुपय खर्च हो चुका है और यह खर्च आगामी समय में दो गुना से तीन गुना और दिन की दिन बढ़ते जाएगा इतना खर्च करने के बाद भी आपका खर्च तो हो गया है इसमें कोई दो मत की बात नही हैं लेकिन खर्च करने के बाद में आज भी कोई आपको कोई समाजीक संरक्षन प्राफ्त नहीं है समाज की एक मजबूत यूनिटी या एक आर्थिक ताकति संगठर नहीं बनी है जिसके आधार पर अपने और अन्य समस्याओं के लिए आप वहां जा सके वहां अपनी समस्या रख सके और उसका एक ठोस रिजल्ड या उसका समधार मिले समाने साथियों एक गुरुक्री पईवा कल्याण सभीती पंजीक्री संस्था के माध्यम से इन सारे खर्च जो हैं समाज के और इतनी बड़ी रासी जो अधर इस्थान में जा रहे हैं जो अन्य जगों पर जा रहे हैं उन्हीं जगों पर अला कि मेरी बात को आप छोड़ा सा समझ रहे हैं वहीं जा रहा है आपका रासी जिसका आप पिछले सोशल मेडियों के रूपया बाँर जा चुका है और आगामी समय में आप यदि समय रहते पर एलेट नहीं हुए समय रहते प्रे queríaस नहीं किये तो यह इस भी कोई द्राच संधे को नहीं वह यह एक लाख से तीन लाख रूपे की इस्तिती में अभी तक समाज का चार से पांच पर रूपे बाहर जा चुका है अब यह छोटा सा आंकडा मैं आपके बीच में रखना चाहूंगा निविदन की रूप में समाने साथियों जैसा कि आप जानते हैं बाबा साथ भीम राव अबेटकर ने कहा था कि प्रतेक अधिकारी कर्मचारी और सक्षम बेक्ती समाज की सेक्षमेक निकास के लिए अपनी इंकम का 5% समाज को दें लेकिन इत्रों समाने साथियों हम 5% की समीति आपसे डिमांड नी कर रही केवल 2% की ही डिमांड कर रही है आपसे निविदन कर दो प्रतिसत में जैसे की ये तीस हजार की अधार पे हमने यहां पर गड़ना किया है हालाकि ये 400 की कारी कर्मचारियों में सभी का वेतन तीस हजार नहीं है किसी का कुछ कम भी है किसी का लाग डिलाग दो लाग पचास हजार रुपया ऐसे कर्डिशन में ओवराल चार सो अधिकारी कर्मचारी प्लस वेवसायों का अभी तक के जो रासी होता है बहतर हजार उनित चार सो बरावार होता है दो करोण अठ्यासी लाग रुपया ये पैसा समाच से बाहर जा चुका है और ये अन्य खर्च है जिसे डीजे साउंड सिस्टम खाना ये समय समय मे जर्च है जर्च है बेवा है और कई प्रकार के समाजी कारेकरम होते हैं उनमें समाच की जो रासी बीस हजार से एक लाख रुपया हर एक वर्स खर्च होता है इसमें कोई बहुत जादा गुणा भाव या सोचने की बात नहीं हो ही रहा है और आगामी समय में होगा भी ये खर्च हो चुका है और दोनों को प्लस करने के बाद जो रासी अभी तक के समाज से बाहर जा चुका है वह चार से पांच करों रूपया समाने साथियों हमारा ये कैलकुलेशन बताने और आपके वीच में रखने का उत्देश यह है कि यदि आप और हम समय रहते हैं और इस STs माजसता अधिकारी कर्मचारियों से विशेश निवीदन के रूप में हम निविदन कर रहे हैं करभद निवेदन कर रहे हैं कि समय लहते हैं आप इस समस्ता बेनर तरह एक आर्थिक ताकतिति मद्वुच यूनिटी में आप समलिच्छ हो जाए है और जिला और राजी इस्तरफ पर यह यह विद्याला बनता है तो सोचे यह जो रासी है और यह दोनु रासी समाज के बीच में रहेगा जी सहने की कम से कम हड्य से कुड़ों विरुजगारों को बैवसाय मिलेगा और नहींने जो व्योसाय के तवर तरीकें हैं और पॉसलपर सिक्षां को जिस तरह से सासंद की द्वारा गळाया जाता है उसी तरह से पर्टिकूलर समसाइटी के द्वारा और इतने अनभुवयों के द्वारा यहां पर रह रहे हैं बच्चों को भी सिक्षा के लिए उचित गैडलाइन और केरियर काउंसलिंग और सेमिनार आईजित किया जा सकता है जैसे को माने जाए विलासपूर में यह हस्टल बनता है विष्टी विद्याला बनता है और यहां हमने सो सेलेक्टेट बच्चों को जवार नोदे विद्याला के तर्च पर यदि रखते हैं तो यह चार सो कर्णचारी अधिकाली अपने विशर में आलड़ी महारत सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि आप जिस विद्याला में दस एक लाग सतीस लाग जैसा की एक चीज़ और रखना चाहूंगा निविद्यान करना चाहूंगा कि आप जिस विद्याला में दस एक लाग सतीस लाग रुपयर तीन लाग खर्च करके पढ़ाते हैं वहां आपके बच्चे के लिए एक विशर के लिए एक ही सिच्छत होता है जबकि आपके पास एक सोबीस एक सोबीस टीचर है और छे विशर है कुल मिलाकर कि यदि एक सो सब्सक्राइब करेंगे तो यह है एक विशर के लिए आपके 20 टीचर है अब सोचिए उस विद्याला इस विद्याला के पढ़ाई का इस्टेंडर भारत के दुनिया के तिने कहुँगा लेकिन कि वाद 36 लाटरी एक ऐसी समस्ता होगी जहां एक विशर के लिए 20 टीचर है मतलब एक पार्ट के लिए एक टीचर को आपके बच्ची की पढ़ाई के इस्टिल लगते होगा आपको नहीं समाजीक सुरक्षा भी मिलेगा और बहुत सारे ऐसे चीजह हैं जिनको खुले सब्दों में और समय के कमी के वजह से कहपाना अनिविदन कर पाना काफी कठीन है समाने सांतियों मैं आपसे यहीं निविदन करना चाहूंगा कि गई बात गनपत के हाथ पीती पात पिसाद आगे की सुधले इनी भावड़ाओं के साथ आप सभी से मेरा रोध है कि हमें किसी चीच का विरोध नहीं हमको उसकी बराबरी करना है आज विरोध के चक्तर में ह आशाल में जा खीचा किस संस्था में जा रहा है मैं कि आपके पास रहेगा आपके समान के पास रहा है तो कितने लोगों को रुजगार मिली वित ह новफ शॉरक्षा मिलेगी और समये पर समये पर सबस्थ सबण सबस्क्राइब करना बच्जों को हम स्देट करके नहीं बेज़ेंगे आज सबो अपने मेडर पतेर अपनी घर वज्दी की और प्रिश्कित्यों के वज़ा से इस कंडिशन में पहुंचे हैं और ये लोग समात के मुख्यधारा से इसी भी नहीं चुछना चाहतें कि इनको उस समय कोई मदद करने वाली ना कोई संस्था थी और नहीं कोई इस प्रकार की कोई प्रमाणिक प्रोग्रामिंग था जिसके क्यों मुद्ध करें रहा हमाङिक प्रसन जुको कि समय में अधिकारी करने प्रकार से लिए इसका आगे आए जिनकी जरूरत है समाज को आज आप देख रहे हैं आधनिकता के चलते बच्चम की पढ़ाई को आपको सर्भी करिये कि आपके आसपास में पहले जो बच्चे पढ़ रहे थे उन में से कितने लोगों को नौगेरी मिल गए या नौगेरी लगने के करार में और आज की स्थिति में जो बच्चे पढ़ यहां पर आपको समीति की आउसकता पड़ेगी एक अब आप यह विद्ा में केवाल आजनीती नहीं हर विद्हा में संगीत में खेल में साहित्य में और जितने भी विधानों सही विधाव में इंको परांगत किया जा सकता है शम्मानी साथियों और वक्त नहीं है आपसी बहस तर्ख वितर्ख का एक दूसरी को आगे पीछे या निचाया उंचती खाने का इसलिए आप सबसे मेरा इपात पुना करकर दिनी विदन है कि समय रहते हैं समीति में समस्था में जुड़िये और जुड़ करके समाज के भाव युड़ वने मादो